हेलो गाईज मैं हूं मोविन और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि फोटोशॉप में फेस कैसे चेंज किया जाता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना वीडियो को वीडियो को शेर करना अपने फ्रेंड्स के साथ और हमारे चैनल को सब आप सेकेंड़ इमेज ओपन पर लेते हैं जो जिस पर हमें वो वाली इमीज ऑपन दे तो यहांसे सैकेंड़ इमेज लेते हैं और हुर्यasmus यहां हमारी इमेज तो अब हम करते हैं इसके इसके सेलेक्शन यह देखिए फैस को सेलेक्शन करते ही हम करें कंट्रोल सी से कोपी और दूसरे इमेज पर ले जाके पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर करेंगे हम कंट्रोल टी और फैस को एड़ेस्ट करेंगे दूसरे फैस पर एड़ेस्ट करने के बाद लेयर में आएंगे और लेयर पर यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करके राइट क्लिक करेंगे right click करने के बाद आते हैं select में modify and contract contract यहां पर level देखना 10 हम i को close कर देंगे layer की तर में हम यहां पर lock अटा देंगे click करके lock अटाने के बाद उस layer पर delete press करेंगे जो उसके face को select किया हुआ है delete करने के बाद दोनों layer को control press करके select करेंगे और उसके बाद आते हैं edit में edit में आने के बाद auto blend layer और image को stack करते हैं stack image पर click करते हैं तो देखी हमारा face हो चुका है change अगर हमारी वीडियो आपको फसंद आई हो तो like करना और वीडियो को share करना अपने friends के साथ और channel को subscribe कर देना